बच्चों, अर्थशास्त्र के अंतर्गत अनुसंधान के विषय में हमने पिछले अध्यायों में काफ़ी विस्तार से पढ़ा। अनुसंधान के अंतर्गत जब पूरी प्रक्रिया को हमने देखा तो हमने ये पाया कि सबसे पहले हम कुछ समंकों का संकलन करते हैं, उनका एकत्रीकरण करते हैं और फिर उनको हम व्यवस्थित करने के लिए सारणीबद्ध करते हैं और उस सारणी को हम स्पष्ट कर सकें इसके लिए हम बिंदु रेखीय प्रदर्शन करते हैं, यानी कि ग्राफ का निर्माण करते हैं। तो ये सभी जो प्रक्रियाएँ होती हैं कहीं ना कहीं वो किसी न किसी गणितीय विधि से संबंधित होती हैं और यहाँ पर हम जिन तालिकाओं का, जिन ग्राफ का हम प्रयोग करते हैं, वास्तव में वे अर्थशास्त्र में प्रयुक्त किए जाने वाले गणितीय उपकरण कहलाते हैं। तो आज हम देखेंगे कि वे कौन-कौन से गणितीय उपकरण हैं जो अर्थशास्त्र के अंतर्गत प्रयुक्त किए जाते हैं। इन उपकरणों को हम यहाँ पर दो भागों में बांट कर देखेंगे कि क्यों हम इनका, कैसे हम इनको क्यों शामिल करते हैं। पहला तो ये हम इनको विषय सामग्री का विस्तृत विवरण प्रस्तुत करने के लिए शामिल करते हैं अर्थशास्त्र के अंतर्गत, और दूसरा जो है वो विषय सामग्री का स्पष्ट प्रस्तुतिकरण करने के लिए इनको शामिल किया जाता है। जब हम अनुसंधान के प्रक्रियाओं को देख रहे थे तो वहाँ भी हमने देखा था कि समंक जब बिखरे हुए होते हैं, इधर-उधर पड़े रहते हैं, तो उनके बारे में जान पाना, समझ पाना बहुत मुश्किल होता है कि वास्तव में वो किस चीज़ के समंक है, क्या प्रदर्शित करना चाहते हैं। लेकिन जब हम उनको सारणीबद्ध कर लेते हैं, तालिकाबद्ध इस तरह से कर लेते हैं, तो हम बहुत आसानी से समझ जाते हैं कि वास्तव में वे समंक कहना क्या चाहते हैं। फिर अगली बात यह आती है कि अब इस सारणी को भी हमको स्पष्ट करना है और अधिक अच्छे से इसको दर्शाना है, तो हम इसका बिंदु रेखीय प्रदर्शन करते हैं, यानी कि कुछ ग्राफ का निर्माण करते हैं, जो पिछले अध्यायों में हमने देखा कि किस तरह से हम ग्राफ का निर्माण इसके अंतर्गत करते हैं। तो यहाँ पर जो अर्थशास्त्र के अंतर्गत इन संबंधों की व्याख्या करने के लिए, इनका प्रस्तुतिकरण करने के लिए हम तीन तरह के ग्राफ यहाँ पर बनाते हैं। जो हम ग्राफ बनाते हैं उनमें जो ढलान होती है, जो रेखाएं होती है, उनको हम तीन अलग-अलग भागों में बांटकर यहाँ पर उसका अध्ययन करते हैं। जैसे यहाँ पर हम एक रेखा ढलान और उसके बाद एक वक्र ढलान और उसके बाद एक रेखा समीकरण, यहाँ तक हम इसमें अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि एक रेखा ढलान क्या है, वास्तव में दो तरह के चरों का जब हम बिंदु रेखीय प्रदर्शन करते हैं तभी एक, एक रेखीय ढलान की स्थिति हमको प्राप्त होती है ग्राफ के अंतर्गत। ये भी अपने आप में कई भागों में बटा होता है। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें तो धनात्मक ढलान इसके अंतर्गत आता है।
जैसे यहाँ पर हम जिस धनात्मक ढलान की बात कर रहे हैं उसके अंतर्गत अगर एक उदाहरण देखें तो हम देखते हैं कि जैसे मान लीजिए दो चर हैं, x और y। अब इन x y चरों में किस प्रकार से परिवर्तन हो रहा है, वास्तव में ये जो ग्राफ है, ये जो चित्र है, वो आ, जो टेबल है हमारे पास, तालिका जो है, उसी का प्रस्तुतिकरण करते हैं, यानी कि उसको और अधिक अच्छे से स्पष्ट करते हैं। अब संबंधों की भी व्याख्या करते हैं कि एक में परिवर्तन का दूसरे के परिवर्तन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर हम जो चर देख रहे हैं x और y, वहाँ हम देख रहे हैं कि एक चर के बढ़ने पर जो दूसरा चर है वो भी उसी स्पीड में बढ़ रहा है, वैसे ही बढ़ रहा है। यानी कि एक चर में परिवर्तन का दूसरे चर पर वैसा ही प्रभाव पड़े, उसी दिशा में अगर परिवर्तन हो, वृद्धि के साथ वृद्धि और कमी के साथ कमी, तो यहाँ पर जो ढलान बनते हैं वो धनात्मक ढलान कहलाते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि x variable जब दो था तो y variable दो हुआ, जब x variable तीन था तो y variable तीन हुआ, जब x variable चार था तो y variable भी चार है, x variable पाँच है तो y variable छः है और x variable जब छः हुआ तो y variable सात हो गया। कहने का मतलब है कि x और y दोनों ही वेरिएबल में लगातार जो है वो एक ही दिशा में वृद्धि हो रही है, साथ साथ में दोनों बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम इस टेबल को एक ग्राफ के द्वारा प्रस्तुत करें तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर हमने जो x variable है उसको अंकित किया है और रेखा ओ वाई पर हमने जो y variable है उसको हमने अंकित किया है। फिर अगर हम तालिका के अनुसार इसमें एक बिंदु लेते जाएं तो हम देखते हैं कि जब x दो था तो वहाँ पर y की वैल्यू दो थी, जब x तीन हुआ तो y की वैल्यू तीन हो गई, जब x चार हुआ तो y की वैल्यू भी चार हो गई, जब x पाँच हुआ तो y की वैल्यू छः हो गई और, और जब x छः हुआ तो y की वैल्यू सात हो गई। तो इन बिंदुओं को जब हम आपस में मिलाते हैं तो हम देखते हैं कि किस तरह से बाएं से दाएं ऊपर की ओर बढ़ता हुआ एक ढाल हमको प्रतीत होता है। अब क्योंकि ये एक ही दिशा में परिवर्तन हो रहा है, वृद्धि के साथ साथ वृद्धि हो रही है, एक साथ दोनों चरों में वृद्धि हो रही है, तो यहाँ पर हमको जो ढाल मिलेगा उसे हम कहेंगे धनात्मक ढाल। अगर इसकी विपरीत स्थिति बन जाए, यानी कि एक चर में परिवर्तन के साथ साथ दूसरे चर में उससे विपरीत परिवर्तन हो, यानी एक चर का मूल्य जो है वो बढ़ता जाए और दूसरे चर का मूल्य जो है घटता जाए, तो कैसी स्थिति निर्मित होगी, आइए देखते हैं। जैसे हम इस उदाहरण में देख रहे हैं कि x जब दो था तो y पचास था, x जब चार हुआ तो y चालीस हो गया, x जब छः हुआ तो y तीस हो गया, x जब आठ हुआ तो y बीस हो गया और x जब दस हुआ तो y भी दस हो गया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि x जो है वो लगातार बढ़ रहा है, लेकिन y जो है वो लगातार घट रहा है। यानी एक चर के बढ़ने पर अगर दूसरा चर घटता जाए तो दोनों में ये मान लिया जाता है कि दोनों में ऋणात्मक संबंध है। अब इसके आधार पर जब हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं इसका, तो किस तरह का हमको ढाल प्राप्त होता है, ये देखते हैं।
यहाँ हमने दो अक्ष ले लिए हैं, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। एक्स अक्ष पर हमने ये जो एक्स वेरिएबल है उनको अंकित कर लिया है और वाई अक्ष पर हमने वाई वेरिएबल को अंकित कर लिया है। हम यहाँ पे देखते हैं कि जब x की वैल्यू दो है तो y की वैल्यू 50 है, x की वैल्यू चार है तो y की 40, x की वैल्यू छः है तो y की 30, x की वैल्यू आठ है तो y की 20 और x की वैल्यू 10 है तो y की 10। अब इनको, इन बिंदुओं को जब हम मिलाते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हमको ये बाएँ से दाएँ नीचे की ओर गिरता हुआ एक ढाल हमको प्राप्त हो रहा है। लेकिन फिर भी हालाँकि इनमें ऋणात्मक संबंध हम देख रहे हैं, क्योंकि जब विपरीत संबंध यहाँ पर पाए जाते हैं, एक वेरिएबल के बढ़ने पर दूसरा घटे या एक के घटने पर दूसरा बढ़े, तो वो ऋणात्मक संबंध हालाँकि यहाँ पर पाया जाता है। लेकिन फिर भी क्योंकि हम एक रेखीय ढाल के बारे में यहाँ पर पढ़ रहे हैं, तो हमने धनात्मक ढाल में भी देखा था कि वो जो ढाल था एक रेखा के रूप में बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर बढ़ता हुआ हमको मिला था, और यहाँ ऋणात्मक ढाल में भी हम देख रहे हैं कि एक रेखा के रूप में ये हमको बाएँ से दाएँ नीचे की ओर गिरता हुआ हमको प्राप्त हो रहा है। ऐसे ही एक रेखा ढलान के अंतर्गत आता है शून्य ढलान। शून्य ढलान मतलब जहाँ ऐसी स्थिति निर्मित होती है कि एक चर में लगातार परिवर्तन होते जाता है, लेकिन उस परिवर्तन का प्रभाव दूसरे चर पर बिल्कुल भी नहीं पड़ता, वो स्थिर रहता है। जैसे एक एग्जाम्पल से हम देख सकते हैं कि एक्स वेरिएबल जो है वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन वाई वेरिएबल वैसा का वैसा बना हुआ है। सामान्य जीवन में बाजार में हम देखते हैं कि कई बार ऐसी परिस्थितियां आती है जब किसी वस्तु का मूल्य बढ़ते जाने पर भी, बढ़ते जाने पर भी उसके मांग में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आता है, तो वहाँ पर जिस तरह के ढलान की जो स्थिति निर्मित होती है उसे हम शून्य ढलान कहते हैं। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि x पाँच है तो y जो है दस है, x के 10 होने पर भी y 10 है, x के 15 होने पर भी y 10 है, x के 20 होने पर भी y 10 है और x के 25 होने पर भी y 10 है। यहाँ पर इस स्थिति को जब हम ग्राफ से प्रेजेंट करेंगे तो हम देखेंगे कि x axis पर हमने x की वैल्यूज ली हुई है और y axis पर हमने y जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू ली हुई है। यहाँ पर टेबल के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि x जब 5 है तो y 10 है, x जब 10 है तो भी y 10 है, x जब 15 है तो भी y की वैल्यू 10 है, x जब 20 है तो भी y की वैल्यू 10 है और x जब 25 हो गया तो भी y की वैल्यू 10 है। अब इस तरह से इसमें जो ढलान हमको मिल रहा है, जो 10 वैल्यू जो है y की, उस पर एक सीधा जो रेखा जो बन रही है उसमें किसी प्रकार का ना तो दाएँ से बाएँ की ओर जाने का ढलान है, ना तो बाएँ से दाएँ की ओर आने का ढलान है। तो इस स्थिति को हम कहेंगे शून्य ढलान, यानी एक वेरिएबल का जब दूसरे पर किसी प्रकार का कोई न सकारात्मक प्रभाव पड़े न नकारात्मक प्रभाव पड़े तो वहाँ जो स्थितियाँ निर्मित होती हैं वो शून्य ढलान कहलाता है।
इसी तरह एक रेखीय जो सरल रेखीय ढलान होते हैं उनके अंतर्गत अनंत ढलान देखते हैं हम। अनंत ढलान के अंतर्गत क्या होता है कि दो वेरिएबल्स में एक वेरिएबल जो है वो स्थिर रहता है, पहला जो वेरिएबल रहता है वो स्थिर रहता है और दूसरे वेरिएबल में परिवर्तन होता रहता है। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि x variable जो है वो स्थिर है, किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हुआ है, लेकिन y जो वेरिएबल है वो लगातार बदलते जा रहा है। X variable हमेशा 10 ही है हर स्थिति में, लेकिन y variable जो है वो बढ़ता जा रहा है। पहले 5, फिर 10, फिर 15, फिर 20, फिर 25 हो गया। अब यहाँ पर जब इसको हम रेखा चित्र के द्वारा बनाएंगे तो हम देखेंगे कि x axis पर हमने x variable और y axis पर हमने y variable लिए हुए हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब x की वैल्यू 10 है तो y की वैल्यू 5 हो गई, फिर x की वैल्यू 10 ही रही, फिर लेकिन y की वैल्यू बढ़कर 10 हो गई, फिर x की वैल्यू यहाँ पर 15 हो गई लेकिन y की वैल्यू 10 ही रही, फिर x की वैल्यू हम देख रहे हैं कि 20 हो गई लेकिन y की वैल्यू 10 ही रही, फिर x की वैल्यू हम देख रहे हैं कि 25 हो गई लेकिन y की वैल्यू अभी भी 10 बनी हुई है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ ढलान, और ये कहाँ तक जाएगा कहाँ नहीं जा सकता, क्योंकि हर कंडीशन में जो y variable है उसकी वैल्यू स्थिर हो गई है। तो क्योंकि ये कहाँ तक जाएगा ये संभव नहीं है कहना, इसलिए हम इसको कह रहेंगे अनंत, इसलिए हम कहेंगे इसको अनंत ढलान। तो ये भी क्योंकि एक सरल रेखा के रूप में नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ हमको एक प्राप्त होता है, इसलिए हम इसको सरल रेखीय ढलान के अंतर्गत शामिल करते हैं। अब सरल रेखीय ढलान के बाद अगर हम वक्रीय ढलान की बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वक्र और रेखा में क्या अंतर है। रेखीय ढलान में आपने देखा कि रेखा जिन तमाम बिंदुओं को क्रॉस करती हुई आगे बढ़ती है, उसमें लगभग इस तरह से आप देख रहे हैं कि एक ही तरह की आकृति उसको निर्मित हो रही है, उसकी आकृति में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है। लेकिन जब हम वक्रों का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि अगर बिंदुओं के आधार पर वक्रों का हमने निर्माण किया है तो प्रत्येक बिंदु पर ये वक्र जो होता है वो अपना रूप जो होता है वो परिवर्तित करता जाता है। विपरीत संबंधों में ही इस प्रकार के ढलान की जो स्थिति है वो निर्मित हो पाती है। जैसे कि अगर हम मांग और पूर्ति के संबंधों को देखें तो हम देखते हैं कि मांग और पूर्ति में विपरीत संबंध होता है। जैसे जैसे किसी वस्तु की मांग बढ़ती जाती है उसकी पूर्ति कम होती जाती है, और वहाँ पर हमको किस तरह का वक्र देखने को मिलता है आइए देखते हैं। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण से हम समझते हैं कि किसी समय में एक बाजार में किसी वस्तु की मांग पहले दो रुपए है, फिर चार, फिर छः और फिर आठ, लेकिन उसकी पूर्ति जो है वो घटती जाती है। आठ के बाद छः हो जाती है, फिर चार हो जाती है, फिर दो हो जाती है। तो इस टेबल को आप देखते हैं तो यहाँ समझ में आता है कि मांग और पूर्ति के विपरीत संबंध को दर्शाता हुआ ये एक टेबल है। अब इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ की रचना करेंगे तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर जो है वस्तु की मांग को हमने अंकित किया हुआ है और रेखा ओ वाई अक्ष पर वस्तु की पूर्ति को हमने लिखा हुआ है। टेबल के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे देखते हैं कि जब वस्तु की मांग दो इकाई है तो उसकी पूर्ति आठ इकाई है, जब वस्तु की मांग चार इकाई हो गई तो उसकी पूर्ति जो है वो घट के छः इकाई हो गई, जब वस्तु की मांग छः इकाई की हुई तो उसकी पूर्ति घट के चार इकाई हो गई और जब वस्तु की मांग आठ इकाई की हुई तो उसकी पूर्ति और घट गई और दो इकाई की हो गई। तो यहाँ पर हमको जो इस तरह के ब्लॉक्स प्राप्त होते हैं, इन पर अगर हम इस तरह से एक वक्र का निर्माण कर दें बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ, तो हम देखते हैं कि ये वक्र जब बनता है तो हर बिंदु पर अपनी आकृति को ये परिवर्तित करता हुआ आगे बढ़ता जाता है। अब ऐसे ही गणितीय उपकरणों में हम एक और उपकरण देखते हैं जिसे हम समीकरण के रूप में प्रदर्शित करते हैं। यानी कई बार हम इन्हीं रेखा चित्रों को या सांख्यिकी के इन्हीं जो मेथड्स हैं उनको हम रेखीय समीकरण के रूप में भी प्रस्तुत करते हैं। जनरली क्या होता है, जब आश्रित और स्वतंत्र चरों के बीच किसी तरह की कोई गणितीय अभिव्यक्ति करनी होती है तो हम उनको कुछ फॉर्मूले के रूप में, जैसे यहाँ पर हम A X plus B Y बराबर सी इस तरह से प्रस्तुत यहाँ पर प्रदर्शित करते हैं, जिसमें ए और बी की वैल्यू जो है वो स्थिर रहती है, लेकिन एक्स और वाई को हम वेरिएबल मान लेते हैं और उसके बाद फिर हम उसका जो वैल्यू है उसको हम ढूंढना प्रारंभ करते हैं। तो इस तरह के जो समीकरण जिनका हम यूज़ करते हैं वो गणितीय समीकरण है, लेकिन उनका प्रयोग हम अर्थशास्त्र के अंतर्गत करते हैं। तो आपने देखा कि किस प्रकार हालांकि हम अर्थशास्त्र के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की सांख्यिकी का प्रयोग करते हुए अनुसंधान कार्य को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन साथ-साथ हमको कुछ गणितीय उपकरणों को भी का भी प्रयोग यहाँ पर करना पड़ता है। यहाँ हम जब सरल रेखा की बात करते हैं, वक्र की बात करते हैं और उसके बाद कुछ गणितीय समीकरणों की बात करते हैं, तो ये सभी एक ऐसे सपोर्टिंग उपकरण हैं जो कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र के अंतर्गत अनुसंधान की पूरी प्रक्रिया को सफल बनाने में सहायक होते हैं।